न चाशनी, न छेना, न मावा, न मलाई। जब बनाएँगे ये नई मिठाई तो सभी पूछेंगे दोस्तों कि कैसे बनाई, किसने आपको बताया। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएँगे सबसे सस्ती और सबसे टेस्टी मिठाई। एक लीटर दूध से बनाएँगे एक किलो मिठाई और वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। तो चलिए बनाते हैं देर ना करते हुए आज की मिठाई। दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पर, मैंने लिया है यहाँ पर एक लीटर दूध और कढ़ाई में डाल लें। कढ़ाई में डालने से पहले आप कढ़ाई को या तो पानी से धो लें या फिर आप इसमें दो तीन चम्मच पानी के डाल लें, क्योंकि ऐसा करने से जो दूध है वो थल्ले में नहीं लगेगा। और इसको आपने उबाल देना है। उबाल देने के बाद दोस्तों जैसे ही आपका दूध उबाल आ जाए, देखिए इस तरीके से, तो आपने गैस को सिम रख देना है। और सिम करके गैस को आपने इसमें डालनी है एक कटोरी चीनी, या फिर आप एक कप ले सकते हैं, या फिर दोस्तों आप अपने टेस्ट के अनुसार घटा बढ़ा सकते हैं मीठे को। तो ये तो हमने मीठा डाल दिया है, साथ में इसमें डाल लेते हैं इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए यहाँ लिया है मैंने आधा चम्मच इलायची पाउडर, ना हो आपके पास स्किप कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने केसर डाल दिया है, केसर इम्यूनिटी को बढ़ाता है और टेस्ट भी बढ़ाता है। तो इस तरह से हमने इनको मिला देना है और इनको पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा सा पेस्ट ना बन जाए। तो देखिए इस तरह से दूध हमारा थोड़ा कम हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है केसर की वजह से, और दूध गाढ़ा होने लगा है। जब ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे इस तरह से, तो आपने आधी कटोरी इसमें से निकाल लेनी है। इसका क्या यूज़ करेंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो इसको पका लेते हैं। अभी हमने इसको पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा सा पेस्ट ना हो जाए। तो देखिए पकाते पकाते ये इस तरह से हो गई है। जब तक कि दोस्तों इसका गाढ़ा सा पेस्ट बने तब तक हम एक काम कर लेते हैं। हम यहाँ पर ले रहे हैं ब्रेड, पाँच से छः आप ब्रेड ले सकते हैं। मैंने लिए हैं यहाँ पर ब्राउन ब्रेड, आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। ब्राउन ब्रेड हेल्दी होते हैं इसलिए मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। और इनके किनारे चाकू से इस तरह से काट लें, जैसे मैं काट रही हूँ, बस ऐसे ही आपने काटने हैं, क्योंकि हम मिठाई बनाने वाले हैं आज ब्रेड की, तो जो किनारे होते हैं ना ये परेशान करते हैं, तो किनारे आप निकाल लीजिए और इनको वेस्ट मत फेंकिए। इनको पीस कर आप पाउडर बना लें। किसी भी सब्जी की ग्रेवी को गाढ़ा करना हो तब आप इसके पाउडर को डाल सकते हैं, या फिर ब्रेड क्रम्ब बनाकर इनको रख सकते हैं। किसी भी रेसिपी में आप यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इनको फेंकिए मत। दोस्तों आपने ब्रेड को इस तरह से काट लेना है, जैसे कि मैं लंबे पीसेस में काट रही हूँ, बस इसी तरह से आपने बीच में से काट लेने हैं, साइडें काट कर। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे, अभी हम दूध को देख लेते हैं। दूध देखिए हमारा इस तरह से हो गया है, थोड़ा गाढ़ा सा हो गया है। अब इसमें डाल लेते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है यहाँ पर एक चम्मच मैंने पिस्ता लिया है, रफली मैंने काट लिया था इस तरह से। और एक चम्मच ही लेंगे बादाम कटा हुआ। इस तरह से आपने ये दोनों चीज़ें डाल लेनी है। आपके पास काजू हो तो काजू भी आप डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच काजू भी ले लिया है और डाल लिया है और इसको पका लेते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनेगी आपकी और इसको तीन से चार दिन आप स्टोर भी कर पाएंगे। बहुत ही अच्छी है। ये पुडिंग का काम भी करेगी, डेजर्ट का काम करेगी और मिठाई का काम भी करेगी। बच्चों को भूख लग रही हो या मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप ये रेसिपी फटाफट से बना सकते हैं। ज़्यादा भी झंझट नहीं है और कम सामान में आपकी ये रेसिपी बन जाएगी और टेस्टी इतनी कि मैं क्या बताऊं, आप खुद ही बनाकर खुद ही टेस्ट करके देखना, आपको कितना मज़ा आएगा इसको खाकर। तो देखिए इस तरह से दूध को आपने गाढ़ा करना है और जो ये साइडें होती हैं ना, चिपक जाती हैं कढ़ाई पे, इनको भी आपने निकाल लेना है स्पैचुला से, क्योंकि इनका टेक्सचर भी बहुत बढ़िया आता है इस रेसिपी में और एक तो वेस्ट नहीं जाती हमारी चीज़। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको करते हुए गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है। देखिए पेस्ट हमारा थोड़ा गाढ़ा बन गया है। बस इसी स्टेज का हमें ये चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ा हम नहीं करेंगे। अब गैस को कर देते हैं बंद और इसको रख देते हैं थोड़ा ठंडा होने के लिए। अब लेते हैं दोस्तों एक कोई बर्तन ले लें, थाली ले लें या फिर बर्फ़ी जमाने का जो मोल्ड होता है वो ले लें। इसमें आपने डालनी है जो हमने रबड़ी बनाई है, थोड़ा ठंडे होने के बाद ही डालें आप इसको। कड़छी से आपने एक कड़छी डाल लेनी है, सारे में फैला दें आप जिस भी बर्तन में आप ये रेसिपी बनाएंगे। और ऊपर से लगा लेते हैं इस तरीके से ब्रेड, जहाँ पर थोड़ी बहुत जगह है वहाँ तोड़कर आप डाल लीजिए। और ऊपर से डालेंगे दोस्तों इसमें जो हमने दूध बचाया था बीच में निकाला था एक कटोरी में, वो डाल लेते हैं चम्मच की सहायता से। हर जगह आप डाल ले ब्रेड पर, ताकि कहीं से ब्रेड आपका सूखा ना रहे। और ऊपर से डालेंगे एक लेयर रबड़ी की और दोबारा से लगा लेते हैं इस पे ब्रेड। इस तरह से मैंने लगा लिए हैं दोबारा से भी। और इस पर भी डाल लेते हैं हम वही दूध जो हमने गाढ़ा सा रखा हुआ था। तो दूध डालकर दोस्तों दोबारा से डाल लेते हैं दोस्तों इस पर रबड़ी। हर जगह फैला लें आप, बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनेगी आपकी इस तरीके से। और ऊपर से लगा लेते हैं इस पर थोड़ी सी बादाम की कतरन, पिस्ता और आप काजू भी लगा सकते हैं, यानी जो भी आप ड्राई फ्रूट यूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। दोस्तों ये रेसिपी इतनी टेस्टी बनेगी ना कि आप हर बार बनाना चाहोगे। कोई मेहमान आ जाए आपके घर में तब आप इस रेसिपी को बनाकर दे सकते हैं। बाहर से आपको मिठाई लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी जब आप घर में इस रेसिपी को बनाओगे। तो देखिए इस तरह से रैपर लगाकर इस पर इसको रख देना है आपने फ्रिज में, सेट करके थोड़ा सा टैप करके और फ्रिज में इसको रख दें आधे घंटे के लिए। आधे घंटे में ये ठंडी सी हो जाएगी। ठंडी ठंडी इस रेसिपी को खाते हैं तो आपको मज़ा ही आ जाएगा।
गर्मियों का स्वाद हो जाएगा दुगना जब आप इस रेसिपी को बनाएंगे। तो इस तरीके से आधे घंटे के बाद आप इसको कट कर लीजिए या फिर ओवरनाइट भी आप रख सकते हैं अगर आपने ये और ज़्यादा ठंडी खानी है। एक बार बनाकर ज़रूर देखें आप इस रेसिपी को, मज़ा आ जाएगा बनाकर भी और खाकर भी। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ आधे घंटे के बाद ये पूरे अच्छे से सेट हो चुकी है और अब इसके पीसीस कर लेते हैं चाकू से। और देखिए मैं आपको उठाकर भी दिखा रही हूँ, बहुत ही बढ़िया अच्छे से सेट हो चुकी है हमारी स्वीट। और इसको सर्व कर लीजिए किसी प्लेट में। बच्चे हो या बड़े, इस रेसिपी पर टूट पड़ेंगे और बार-बार आपसे कहेंगे बनाने के लिए। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से घर में बना सकते हैं bread ki mithai. बिल्कुल आसान है बनाना और कम इंग्रेडिएंट से ये मिठाई बन जाएगी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसी ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।